मेरी स्क्रीन विजिबल है सभी को? जी सर्थ आज हम पढ़ते हैं स्वामी सत्यानान सर्षवती जी का जिवन प्रिच है स्वामी सत्यानान सर्षवती जी का जनम 25 सितंबर 1923 को उत्राखंड के अलमोडा में एक गरीब किसान के घर में हुआ फकीरी इनके जनम से ही इनके भीतर थी और इनकी पारंभिक शिक्षा जो हुई थी वो गाउं में ही हुई थी इसके बाद भैरवी सुखमन नामक तंत्रिक के पास इनोंने योग, मुक्ती, वेराग्या, आदिकी पारंभिक शिक्षाय शुरू की थी 18 वर्ष की आयू में इनोंने घर का त्याग कर दिया था और एक सच्चे गुरू की तलास में निकल पड़ते हैं दो वर्ष तक कभी किसी के पास तो कभी किसी के पास जाते हैं लेकिन किसी से भी सुनतुस नहीं हो पाते हैं आई बीश वर्ज की आयूं में सन उननिसो तर्तालिस इस्वि में इनकी भेट स्वामी शिवानन शर्षवती-जी से होती है और स्वामी शिवानन सर्षवती-जी एक सभा का आयूजन था वहां अपनी सभा कर रहे थे तो ये जाकर ये भी सभा में बैठ जाते हैं और उनके व्यक्षान को सुनते हैं और व्यक्षान सुनते ही सुनते अपने मन ही मन में इनको अपना गुरु मानते हैं लगबग चार वर्स तक इनके पास रहकर इनी के आश्रम में और शिक्षा ग्रहन करते हैं और लगबग चार वर्स बाद स्वामी शिवानन सरस्वती जी ने देखा कि ये वेक्ति सच में जिग्यासु है तो स्वामी जी ने उन्हें सन्यास की देने की सोची और 12 दिसंबर 1947 इस्वी को रीशी केज में गंगा नदी के किनारे इनको सन्यास की दिक्षा दी और अपना शिश्य स्विकार करते हैं और तब से इनको एक नई पहचान मिल स्वामी नहीं लगा था लगातार 12 वर्स तक योग दर्सन अध्यातम वेद उपनिशद की शिक्षक रहन करते हैं और इसके बाद गुरु से आग्या लेकर पूरे भारत का ब्रह्मन करते हैं और प्रिवराजक सब्द आया था ना एक बार पीछे भी तो वो जीवन जीते है यह सिन्यास लेने के बाद और खूब योग का परचार परसार करते हैं सन 1962 हिस्वी में इन्होंने अंतरराश्ट्रिये योग फिलोसिफ अंदोलन की शुरुवात की थी और इसकी शुरुवात बिहार से की थी इन्होंने सन 1964 इस्वी में बिहार योग मुवंगेर की स्थापना की और वहाँ पर योग अध्यातम प्रियावरन आधि को प्रात्मिक्ता दी स्थापना इन्होंने की थी स्वामी सत्यानद सरस्वती ने जहांसे हर्वर्श लाखों शिक्षक निकलते हैं इन्होंने सक्त्यानंद योग एकात्मक योग प्रम्प्रा की सुरुवात की थी और जिसका परचार परचार दूर दूर तक होने लग गया था सन 1968 इस्वी में इन्होंने विदेश का दोरा किया और खूब गुमे विदेशों में और खूब योग का परचार परचार किया फिर वापिस भारत आने के कुछ समय परचाथ इनके परमुक शिश्य थे निरंजना नंजी उनको अपना बिहार योग मुंगेर सौप कर और सन 1988 इ में जारखंड में एक छोटा सा कसबा रिख्या नामक जगह है वहां पर जाकर ये योग का परचार परसार करते हैं और वहां आजपास के लोगों को योग आज्यातम करम के बारे में लोगों को बताते हैं और इसके बाद एक यज का आरम करते हैं जो की बारा वर्स तक चला था और जिसको रादसो यग कहा गया है सन 2007 में रिख्या में इन्होंने रिख्या पीट की स्थाबना की थी और फिर कुछ समय पस्चात उसको भी किसी के हवाले करके फिर से जोला उठाकर ये जंगल में निकल पड़ते हैं और इन्होंने आसन प्राणाया मुद्रा बंद नामक पुस्तक की रचना की थी जो कि सबसे परमुक पुस्तक है और गीता के बाद श्रिमत भगवत गीता के बाद सबसे ज़्यादा बिखने वाली पुस्तक है इसके बाद इन्होंने सवर योग, सुर्या नमस्कार, बच्चों के लिए योग, योग निद्रा, मुक्ति के चार सो पान, आदी पुस्तकों की रचना की थी और सन 2007 से लेकर 2009 तक ये जंगल में एकांतवास में रहे थे, और सन 5 दिसंबर 2009 को स्वामी जी मध्यरात्री में अपने शिष्चों के बीच में इस नश्वर दे को छोड़ कर और मौक्ष की प्राप्थि करते हैं, और उनके बीच में रहती है, तो हमारे बीच में रह जाती है उनकी रचनाएं, यह था स्वामी शिवानन सरस्वती जी, सत्यानन सरस्वती जी का जीवन प्रिच्च हैं, और अभी मैं आपको एक जीवन प्रिच्च और पढ़ाऊंगा जिसमें, मुक्ति के चार सो पान बहुत अच्छी बुक्स हैं, अच्छी है, बुक्तों सारी बहुत अच्छी हैं, जी नहीं, इजी वे में लिख रखाया है, चारो साफाद का वर्णन इन्होंने बहुत इजी में, जी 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 अब हम दूसरे जीवन प्रिच्च पर आते हैं, यह स्वामिक कूवल्यानंद सर्श्वती जी, जो की बहुत अच्छे वेज्ञानिक, संत, सोध करता, चिंतक, द्रिष्टा वेक्ति थे, जिन्होंने दुनिया के परमुक संस्थानों में से एक संस्थान की स्थापना की थी, जिसका नाम है कविल्याधाम, स्वास्थ्य एवं योग अनुसंधान के इंदर लोनावला महरास्ट्र में। इनका जनम 30 अगस्थ 1883 इस्वी को गुजरात के दबोई नामक ग्राम में हुआ था और इनका बचपन का नाम जगननात गनेश गुणे था। इनकी माता का नाम शर्सवती देवी था जो की ग्रहनी थी और इनके पिता का नाम गनेशा गुणे था। जो की अध्यापक थे और था। क्योंकि इनके पिताजी थे वो अध्यापक थे तो पढ़ाई में अच्छी रूची होने के कारण इनका दस्वी की प्रिक्षा में पूरे राज्य में पर्थम स्थान आया था। इसके बाद इन्होंने कॉलिज में दाखिला लेते हैं ये और जब ये पूरे राज्य में प्रथम आते हैं दस्वी की पढ़ाई में तो जब ये कॉलिज में एड्मिशन लेते हैं तो इनको छातरवर्ती मिलने लग जाती है और उसके भियोव पर ये कॉलिज में जानते हैं और उसके बाद सारी रिशिक्षिया का अभ्यास करने के साथ साथ सिखाना भी शुरू करते हैं ये उसके बाद सन 1907 से लेकर 1910 इस्वी में इन्होंने सनातक को पूरा कर लिया था और वहीं सन 1919 इस्वी में इनकी मुलाकात परम हंस माधवदास जी से होती है जो कि योगी थे माधवदास जी से इन्होंने लगबग दो वरस तक शिक्षा ग्रैंड करते हैं और इन्होंने सोचा कि क्यों ना इस पर एक शोध किया जाए ततपस्चात इन्होंने वडोदा के जिला अस्पिताल की लैबरोटरी में अपने अंत्रगत लेकर शोध का कारिया सन 1921 इस्मे में इन्होंने अपना पहला शोध पूरा किया था और इसी दोरान इनकी मुलाकात होती है लोक मानने तिलक जी से और मेरिशी अरेवण जी से होती है और इन दोनों के जीवन से यह इतना प्रभावित होते हैं कि इन्होंने तभ ही ठान ले थी कि अब आजीवन ब्रह्म चारी रहकर अपना पूरा जीवन शोध के लिए अपने देश के लिए करना है तो सन 1924 इस्वे में इन्होंने कैवल्य धाम स्वास्थय योग अनुसंद्धान के अंदर लोना वला महरास्टर की स्थापना की जो की दुनिया के जितने भी योग के अनुसंद्धान है उन में से सबसे अग्रणी है सन 1932 इस्वे में इन्होंने योग मिमान सा शोध पत्रिका का संचालन किया था और उसके बाद शांता कुझ बोंबे में कैवले की एक शाखा का उधगाटन किया करते हैं और उसके बाद वडोदा में उसके बाद महरास्टरा में उधगाटन कर और फिर सन 1901 में इन्होंने पहले योगिक अस्पिताल की स्थापना करी थी और इसके बाद के अंदर ही के अंदर ही गोवर्धन दास नामक कॉलिज की स्थापना की और सन 1944 इस्वी में इन्होंने मादव दास योग समीती बनाई थी जो केवल शोद के करिया को ही देखती थी स्मिर्थी कुछ पर्मुक पुस्तकों की रचनाई की थी और आज के समय में वहां से लाखों पुस्तकें शोद के अधार पर अलग अलग लेखकों के दवारा रचित की गई हैं। पर अन्स्तकों में लेन हो जाते हैं यहां इनकी जीवनि समाप्त होती है। अब इस जीवनि को लेकर आप लोगों करके कोई क्वेस्चन रह गया हो कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप बता सें. इनके गुरू का नाम क्या था? किनके गुरू का नाम जी? मादवधास. मादवधास था ना? मादवधास था. सर ये हमारे पूर्णा से 40 किलो मेटर पर ही है. अच्छी बात है जी. जाते हैं आप कभी? हाँ सर हम जाते हैं. कि दो बार जाके आई यहां से अच्छा बहुत ही अच्छा हुआ हुआ कि छोटी-छोटी सी जीमिनिया थी जो मेल-मेल चीजे थी वो इसमें आ चुके हैं सारी कि सारी कुष्पा मैम कि देखा कि देखा कि दुश्पा में पर जाए थी जीमिनिया थी दोनों आपको कि अजिए सब्सक्राइब दोनों जीवनिया यह परमुख है एक तो यह कुबले धाम जी स्वामी कुबले नंजी की और एक स्वामी सत्यानन जी क्योंकि नहीं जो दोनों ने जो स्थापने की हैं वो बहुत बड़ी पड़ी हैं एक बिहार योग मुंगेर की स्थापना और ए जो सबसे ज़्यादा नेट जिया अब में जो हमारे योग में पुस्त क्या आती हैं तक्रीबन इनी से बनते दोनों प्रकाशन पुस्ति कहां से पुस्त कों से यह तो बिहार योग मुंगेर से और या फिर यह लोना वलबादी से किसी के पास पुष्पा जी का नंबर है नहां जी चलो रहन दो आज और निकलते हैं किसी को कोई डाउट है जी आज की क्लास को लेके यह सुर्णो अब आपके भक्तिकाल के तीन योगी रह गए हैं जो में संत हैं इस धरा के कभीरदास जी सूर्दास जी और गोस्वामी तुलसीदास जी और एक रह गया आपका राम क्रिशन प्रमास जी का उनकी जीवनी में को ध्यान नहीं थी मैंने वह थोड़ी सी लिख रखी है और बाकी वह रह गी लिखनी मैं उसको आज पूरा करता हूं जी कल है आप लोगों को हासर बता दीजिएगा ठीक है जी मैं इसी पतंजरी जी के पढ़ा देंगा आप लोगों को तो कल आपको राम क्रिशन प्रमास जी के पढ़ाएंगे जीवनी आप अपने से थोड़ा सा पढ़के आएंगे उनके बारे में या हम हाँ कल तो वही पढ़ाएंगे फिर संड़े को आप अगर बोलेंगे तो रख लेते हैं क्लास उसमें हम तीनों जीवनिया कवर कर देते हैं सूर्दास जी की तबीरदास जी की और गोस्वामी तुलसिदास जी की ठीक है तो कल आपको पैम मैरीशी पतंजली जी की और राम क्रिशन प्रमांस जी के जी उन्हीं पढ़ाएंगे आप थोड़ा बहुत सा उनके बारे में पढ़के आना ठीक है जी चलो जैसी आपकी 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 आपक मेरे भी आद नहीं रही आप लोगों ने भी निकराई आईए जी कौन आएगा सामने प्लोजिंग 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 सभी योग सादक सुख अशन में बैठेंगे ज्ञान मुद्रा बनाएंगे कमर गर्दन को सिधा रखते हुए को मलता की भाव से अपनी आप को बन करेंगे हमारे साथ मंत्र को दोराएंगे एक से दो बार डीप इनहेल डीप एक्जेल ओम सर्वे भवन्तु शुखि नहा सर्वे संतु निरामया शर्वे भद्राणि पश्यंतु मा कश्यद दुख भाभवे ओम शानति ही शानति ही टोनों हतेलियों को आपस में इस परश करते हुए अपने मुक मंडल पर इस परश करेंगे को मलता के भाव से अपनी आखों को खूलेंगे धन्यवाज सभी का धन्यवाज शिवलोग जी आपका सभी को ओम नमस्थे कल मिलते हैं मारी शी पतंजली रामक्रिशन प्रहमाजजी के साथ आप पतंजली रामक्रिशन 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 पतंजली र